बॉड आनुटूराइंग्स इस एडिविजन ऑफ चैप्र फाइब फाइब तो ये नावट्वर्ण नॉप्टूर्स देखिए हमने मुल्टिपल कर चुके फाइब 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 करेंगे फैक्टूर्स क्या होते हैं जिन जिनकी टेबल में ये नंबर आता है या उस नमबर से divisible हैं वो नमबर तो देखिए जैसे यह अपकी एक्सरसाइज चैप्टर फाइब भी चल रहा है आपका जैसे नमबर बान में देखिए 7 7 के फैक्टर क्या होंगे 1 की टेबल में आता है और 7 की टेबल में नमबर 2 9 9 किस में आता है 1 3 & 9 नमबर 3 16 इसके फैक्टर क्या होंगे 1 2 3 में नहीं आता 4 फिर 8 & 16 तो यह इसकी क्या है फैक्टर क्या लगते हैं ठीक है नमबर 2 कोश्चन क्या है बाकी आप अपने आप करेंगे ठीक है नमबर 2 क्या find the common factors of the following numbers अब इसमें 2 2 numbers आपको दिये गए है यह question 1 था आपका question 2 है इसमें आपको जैसे 8 & 12 दे गया अब इसके 8 की और 12 की factors लेखो 8 के क्या है 1 2 4 8 12 की factors 1 2 3 4 6 & 12 यह इंस भी टेबल में देखे यह नमबर आता है अब क्या करना है हमें common factor निकालना है तो देखे वन common factor है दोनों में आ रहा है 2 & 4 तो हमके लिखेंगे common factor factor of 8 & 12 is equal 1 2 & 4 इस तरह से आपको करना है फिर है question 3 find the largest common factor of 21 & 28 आप देखे question 3 जो है आपका इसमें 21 & 28 इनके factors लिखेंगे पहले हम 1 3 7 & 21 28 की क्या factor है 1 2 4 7 14 28 आप देखे पहले हम इसी common factors निकाले हम क्या है 1 & 7 बस तो पहले हम common factor लिखेंगे common factors क्या है इसमें 1 & 7 अब इसमें आप से कहा जा रहा है largest common factor क्या हुआ इन दोनों में से कौन सा largest है बड़ा कौन सा है 7 तो हम क्या लिखेंगे largest इस तरह से आपको largest common factor निकालना है question 4 भी इसी तरह से है 5 में largest common factor अब इसमें 3 numbers दे दिया है तो 3 में तीनों में common होना चाहिए 12 18 & 24 में यह मैं आपको करवा चुकी है तो इस तरह से आपके अब देखिए इसमें objective type question mcqs जो है the two common multiples between 3 & 4 are 2 3 & 4 की common multiple इन में से कौन से है none of these इन में से देखिए 3 & 4 की multiple निकाल लें क्या है 3 के multiple कह रहे हैं इतना ही लिख लेते हैं 4 8 12 16 20 अब आप से क्या कहा जा रहा है two common multiple between 3 & 4 3 & 4 के देखिए अब आप multiples common two common multiple तो देखिए इन में आपके भी 12 आया है और आगी जाएंगे तो और आ जाएंगे तो इन में से कोई सा भी नहीं आपको option दिया हुआ है इसमें आपको factor बताना है 4 यह question था आपका और B B में क्या है 4 & 12 इनके factors तो common factor 4 के factor क्या 1 2 4 12 के 1 2 3 4 6 & 12 अब आप से कह रहे हैं इसमें common factor क्या है 1 2 & 4 तो आप देखिए इसमें option दिया हुआ है तो इसमें C होगा C में 4 नहीं लिखाता तो मैंने आपको 4 लिखवा के कहाता इस C को write 1 2 4 को common हो जाएगा C क्या है the number which divides 63 & 91 completely तो 63 & 91 का पहले आप वो निकालिए factors 63 यह C question है आपका 63 & 91 इनके common factor the number which divides 63 & 91 completely तो इसके लिए इनके देखिए 63 किसके factors के है 1 2 नहीं है 3 फिर 7 9 और 21 & 63 अभी हम इतने लिखते पर चलिए देखिए ना फिर 91 का क्या है 91 किस किस में आता है 91 किसी में आता 1 & 91 तो देखें इसमें क्या होगा sorry 91 तो होगा 91 तो होगा इसमें हां इसमें होगा और 3 से भी डिविजवल है ना यह भी तो 3 से करिए 3 3 3 नहीं यह 9 से नहीं 7 से होगा 7 से होगा 91 जो है 7 से होगा 7 बंज़र 7 2 7 से जा 21 यानि 13 से जा तो 7 & 13 और क्या हैगा 91 अब आप देखें इसमें पॉमन फैक्टर कों से हुए 1 & 7 तो देखें अब इसमें लाड़ेस्ट क्या है 7 यानि यह 7 से डिविजिवल होगा कम्प्लीटली इससे होगा तो इस तरह से आपको यह कॉश्चन करने होंगे अब कल हम आगे का चैप्टर 6 इसको हम रिविजन करेंगे ठीक है तो आप इसको अच्छे से रिविजन कीजिए आपका जो स आपको 5 तक हो गया है 6,7 हम नेक्स ग्लास में करेंगे तो आपको ओंबर क्या है डूंग्त प्रैक्टिस आप चैपटर 4 5 6 7 है अप कर रिया आप रचुखे हैं कर बाचुकी हों नमे तो आप प्रैक्टिस करिए जितना आ कर सकते हैं इसमा करिए वाकि मैं कर्भांगे आप को रिविजन तो आप अच्छे से रिविजन करिए ओके थैंक यू